राजेश सर, जब आप सत्ता के खिलाफ लिखते हैं, आपने बुलडोजर एक्शन पर लिखा, आपकी एक कविता जो गोधरा में जो कुछ हुआ उस पर आपने लिखा, कितना असर एक कवि के जीवन पर पड़ता है जब आप इस तरह का लिखते हैं और बाकायदा नाम लेकर लिखते हैं?
कवि के जीवन पर असर पड़ सकते हैं, बहुत तरह की स्थितियाँ हो सकती हैं।
सर माइक,
जब जैसी स्थितियाँ यानी राजनीतिक स्थितियाँ बनेंगी उसके हिसाब से असर पड़ते हैं कि आप जो सत्ता की, खासतौर से सत्ता की किसी भी पक्ष पर लिख रहे हैं, सत्ता के द्वारा किए गए अन्याय पर लिख रहे हैं या सत्ता के द्वारा की गई जातियों पर लिख रहे हैं, तो उसके असर यानी आप पे भी पड़ेंगे और लोगों पर भी पड़ेंगे जो जो सुन रहे हैं। तो ये तो होता है, दोनों वाइस वर्सा होता ही रहता है। तो इसलिए ये हमेशा होगा कि कविता बेसिकली हमेशा प्रतिपक्ष में खड़ी हुई एक चीज है, यानी वो हमेशा विरोध में ही होगी, वो कोई पक्ष में नहीं होगी। किसी सत्ता के पक्ष में कभी कोई कविता लिखी गई हो ऐसा मुझे याद नहीं आता आज तक, आदिकाल से लेकर आज तक सत्ता के पक्ष में कभी कविता नहीं लिखी जाती। ठीक है, कुछ चारण और भाट कवि भी हुए हैं, पर वो छोड़ दीजिए, पर ये सवाल नहीं है। हमेशा कविता का एक मुख्य काम रहा है कि वो उस जनता के या उस आदमी के पक्ष में खड़ी हो जो बिल्कुल पेरिफेरी पे है, जो अंतिम आदमी है, जैसे महात्मा गांधी ने अंतिम आदमी कहा था, उसके पक्ष में, उस पर हो रहे अन्याय के विरुद्ध हो, उस पर होने वाले किसी भी अत्याचार के विरुद्ध हो। यही काम कविता का मूल कर्म है, चाहे वो किसी भी काल में हुआ हो। यानी और बिना राजनीतिक हुए कोई कवि नहीं हो सकता। तुलसीदास एक बहुत ही राजनीतिक कवि हैं या कबीर एक बहुत राजनीतिक कवि हैं। हम ये नहीं कह सकते कि वो गैर राजनीतिक कवि हैं। तो उनके भी एक पॉलिटिक्स है और वो जब आप देखेंगे तो ये मालूम पड़ेगा कि वो किसके पक्ष में है और किसके विरुद्ध है। तो
आपकी कविता है शासक होने की इच्छा,
आ,
किस तरह का शासक होना चाहिए?
किस तरह का शासक होना चाहिए? वैसे ये कहा गया कि शासन हमेशा बुरा होता है। मनुष्य द्वारा मनुष्य पर किया जाने वाला शासन हमेशा अन्याय करता है, हमेशा भेदभाव करता है। इसलिए कोई भी शासन, स्वशासन के अलावा कोई भी शासन अच्छा शासन नहीं होता। ज्यादा से ज्यादा बेहतर शासन चुनने की कोशिश होती है कि ऐसी यानी ऐसी ऐसा शासन हम चुन सकें जो ज्यादा मानवीय हो, जो ज्यादा लोकतांत्रिक स्वतंत्रताएं देता हो, जो जनवादी छूटें देता हो, जो जनता को ज्यादा से ज्यादा अधिकार देता हो।
लोकतंत्र।
लोकतंत्र भी ऐसा लोकतंत्र हो जिसमें जनता को ज्यादा से ज्यादा अधिकार उपलब्ध हो। लोकतंत्र कई तरह का हो सकता है। लोकतंत्र वो भी हो सकता है जो अमेरिका में है, लोकतंत्र वो भी हो सकता है जो ब्रिटेन में, लोकतंत्र वो भी हो सकता है जो हमारे यहाँ है, और लोकतंत्र वो भी हो सकता है जो जवाहरलाल नेहरू के समय में था और आज के समय में।
इस लोकतंत्र में बहुत अंतर है।